ओम नमः शिवाय, जय माता दी, राधे राधे सभी को स्वागत है आपका मेरी इस नई वीडियो में। मैं हूं आपके साथ स्मिता तिवारी। महादेव का प्रिय महीना सावन बस शुरू ही होने वाला है। शिव जी को सावन का हर एक दिन समर्पित होता है। सावन सोमवार के साथ सोलह सोमवार का व्रत शुरू करना अति उत्तम माना गया है। इसे सकट सोमवार व्रत भी कहा जाता है। हिंदू धर्म में सुखी वैवाहिक जीवन, संतान प्राप्ति और मनचाहा जीवन साथी पाने के लिए कई व्रत उपाय किए जाते हैं। इन्हीं में से एक ऐसा व्रत है जो इन कामनाओं की पूर्ति के लिए सर्वशक्तिशाली माना जाता है, वो है सोलह सोमवार का व्रत। महिलाएं सोलह सोमवार का व्रत विशेष कामना पूर्ति के लिए करती है। पौराणिक मान्यता है कि सबसे पहले यह व्रत माता पार्वती ने शिव को पति के रूप में पाने के लिए किया था। शिव पुराण के अनुसार सोलह सोमवार व्रत शुरू करने के लिए सावन सबसे उत्तम महीना माना जाता है। तो आइए जानते हैं आज की वीडियो में कि सोलह सोमवार व्रत कब से शुरू करें, किस दिन होती है सोलह सोमवार व्रत की पूजा, किसने शुरू किया था सोलह सोमवार का व्रत, सोलह सोमवार व्रत की सामग्री क्या होंगी, इसकी पूजा की विधि क्या होंगी, साथ ही सोलह सोमवार व्रत के दिन हमें किन बातों का ध्यान रखना है, यह सारी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिख दीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम यह जानेंगे कि सोलह सोमवार का व्रत कब से शुरू करना चाहिए। सोलह सोमवार का व्रत सावन माह के पहले सोमवार पर शुरू करना उत्तम माना गया है। इसके साथ चैत्र, मार्गशीर्ष और वैशाख मास के पहले सोमवार से भी इसे आरंभ कर सकते हैं। इस व्रत को सोमवार के दिन सूर्योदय से शुरू करें और शाम की पूजा के बाद प्रसाद ग्रहण करने के बाद ही व्रत का पारण करें। तो चलिए अब यह जानिए कि सोलह सोमवार व्रत की पूजा किस समय की जाती है। शिव पुराण के अनुसार सोलह सोमवार व्रत की पूजा दिन के तीसरे प्रहर में यानी चार बजे के आसपास शुरू करनी चाहिए। सूर्यास्त से पहले पूजन संपूर्ण हो जाना चाहिए। ग्रंथों के अनुसार शिव पूजा प्रदोष काल में पुण्य फलदायी होती है। तो इस तरीके से इस समय में आप सोलह सोमवार की पूजा करिए। तो चलिए अब यह जान लीजिए कि सोलह सोमवार का व्रत किसने शुरू किया था। पौराणिक मान्यता है कि देवी पार्वती ने महादेव को पाने के लिए सोलह सोमवार के व्रत की शुरुआत की थी। सती के दूसरे रूप में माँ पार्वती ने जन्म लिया था। हर जन्म में भोलेनाथ को अपना पति बनाने का प्रण लिया था। यही वजह है कि सोलह सोमवार का व्रत रखकर कठिन तपस्या की थी और एक बार पुनः भगवान शिव को प्राप्त कर लिया था। तो इस तरीके से माता पार्वती ने सोलह सोमवार व्रत की शुरुआत की थी। तो चलिए अब यह जान लीजिए कि सोलह सोमवार व्रत में हमें कौन सी सामग्री की ज़रूरत होती है।
सोलह सोमवार व्रत में सबसे पहले आपको शिवलिंग लेना है, इसके बाद पंचामृत लेना है। पंचामृत में आपको दूध, दही, घी, शहद, शक्कर यह सब चीज़ें लेनी है। इसके बाद आपको जनेऊ, दीप, धतूरा, इत्र, रोली, अष्टगंध, सफ़ेद वस्त्र, बेलपत्र, धूप, पुष्प, सफ़ेद चंदन, भांग, भस्म, गन्ने का रस, फल, मिठाई, माँ पार्वती की सोलह श्रृंगार की सामग्री जैसे चूड़ी, बिंदी, चुनरी, पायल, बिछिया, मेहंदी, कुमकुम, सिंदूर, काजल आदि चीज़ें लेनी है। तो यह वह सारी सामग्री है जो आपको सोलह सोमवार व्रत में लेनी है। तो चलिए अब यह जानते हैं कि सोलह सोमवार व्रत की पूजा की विधि हमें कैसी करनी है। तो सबसे पहले आपको सोमवार को व्रत वाले दिन ब्रह्मा मुहूर्त में पानी में गंगा जल डालकर स्नान कर लेना है और साफ सुथरे धुले कपड़े पहनकर महादेव के सामने सोलह सोमवार व्रत का संकल्प लेना है। व्रत का संकल्प लेने के लिए हाथ में पान का पत्ता, सुपारी, जल, अक्षत और कुछ सिक्के लेकर शिव जी की इस मंत्र का जाप करें। ओम शिव शंकर मिशान द्वादशाद्र तिलोचनम उमा सहित देव शिव आवाहयामहम। तो इस मंत्र का आपको उच्चारण करना है। इसके बाद आपको सोलह सोमवार का जो पूजन होता है वो प्रदोष काल में शाम के समय करना है। घर में पूजा कर रहे हो तो एक तांबे के पात्र में शिवलिंग रखें और गंगाजल में गाय का दूध मिलाकर अभिषेक करें। षडोपचार विधि से भगवान शिव का पूजन करें। इसके बाद ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप भगवान भोलेनाथ को पंचामृत अर्पित करते हुए करें। उन्हें सफेद चंदन लगाए। इसके बाद सोलह सोमवार की बताई गई सामग्री शिवजी और माँ पार्वती को अर्पित करें। पूजा के समय महामृत्युंजय मंत्र, शिव चालीसा का पाठ करें। धूप दीप लगाकर सोमवार व्रत की कथा पढ़े। इसके बाद सोलह सोमवार की पूजा में भगवान शिव को चूरमे का भोग लगाना चाहिए। सोलह सोमवार व्रत में आटे, गुड़ और घी से चूरमा बनाकर भोग लगाया जाता है। इसके तीन हिस्से कर शिव जी को चढ़ाए और इस व्रत में आप खीर का भोग भी लगा सकते हैं। परिवार से शंकर जी की आरती करें। सभी में प्रसाद बांटने के बाद खुद भी ग्रहण करें। अब प्रसाद का पहला हिस्सा गाय को दे, दूसरा खुद खाए और तीसरा अन्य लोगों में बांट दे। ध्यान रहे, प्रति सोमवार एक ही समय और जहाँ पूजा की है उसी स्थान पर प्रसाद ग्रहण करना चाहिए। तो इस तरीके से आपको सोलह सोमवार व्रत की पूजा की विधि करनी है। तो चलिए अब यह जान लीजिए कि सोलह सोमवार व्रत में हमें कुछ बातों का ध्यान देना है। वह बातें कौन सी है? पहली बात, सोलह सोमवार का व्रत बहुत कठिन माना जाता है, इसलिए व्रत करने वाले सोलह सोमवार का व्रत का संकल्प लेकर उसे पूरा करें। इसे बीच में नहीं छोड़ना चाहिए, नहीं तो व्रत व्यर्थ चले जाता है। दूसरी बात, व्रती पूजा के बाद उसी स्थान पर बैठकर प्रसाद ग्रहण करें। पूजा के बीच उठना शुभ नहीं होता है। तीसरी बात, इस व्रत का पालन करने वाले को ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। सोमवार के दिन भूल से भी घर में तामसिक भोजन न बनाए। चौथी बात, सूर्यास्त से पहले पूजन संपूर्ण हो जाना चाहिए। इस तरीके से पूजन मुख्य रूप से फलदायी माना जाता है। पांचवी बात, हर उम्र और वर्ग के व्यक्ति इस व्रत को रख सकते हैं, लेकिन कठिन नियम के चलते सोलह सोमवार का व्रत उन्हें ही करना चाहिए जो क्षमता रखता हो।
जब तक सोलह सोमवार के पूरे व्रत संपन्न न हो जाए, मांसाहार भोजन का सेवन नहीं करना चाहिए। तो यही वो सारी बातें हैं जिनका हमें सोलह सोमवार के व्रत में ध्यान रखना है। तो आज की वीडियो में हमने आपको सोलह सोमवार व्रत की संपूर्ण जानकारी दे दी है, जो आपके बहुत काम आएंगी। तो आज का वीडियो यही समाप्त होता है। तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और इस वीडियो को अपने परिजनों में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। हमारे चैनल पर ऐसी वीडियो आती है। मिलते अगले ऐसी किसी और वीडियो में। ओम नमः शिवाय।